समाजवादी पार्टी के कद्दावर नेता और रामपुर से विधायक azam khan को सुप्रीम कोर्ट से अंतरिम जमानत मिल गई है। azam khan को नवासीवें केस में अंतरिम जमानत मिली है। इससे पहले अट्ठासी केस में पहले ही उन्हें अंतरिम जमानत मिल चुकी है। azam khan और उनके समर्थकों के लिए ये काफ़ी राहत वाली खबर है, लेकिन इस अंतरिम जमानत के बाद भी ये साफ नहीं हो पाया है कि azam khan कब तक जेल से बाहर आ पाएंगे। दरअसल पिछले दिनों azam khan के खिलाफ एक अन्य मामलों में पुलिस ने अपनी कार्रवाई तेज की है। पिछले दिनों सुप्रीम कोर्ट में यूपी सरकार ने azam khan को आदतन अपराधी करार दिया था। ऐसे में सुप्रीम कोर्ट की ओर से अंतरिम जमानत मिलने के बाद आजम के बाहर निकलने पर चर्चा का बाजार गर्म हो गया है। सुप्रीम कोर्ट ने दो सप्ताह के अंदर संबंधित अदालत के समक्ष नियमित जमानत के लिए आवेदन करने की स्वतंत्रता दी है। सुप्रीम कोर्ट का कहना है कि सक्षम अदालत द्वारा नियमित जमानत का फैसला होने तक अंतरिम जमानत जारी रहेगी। इससे माना जा रहा है कि नियमित जमानत याचिका पर फैसला आने के बाद ही azam khan जेल से बाहर आ पाएंगे। azam khan फरवरी दो हज़ार बीस से सीतापुर की जेल में बंद हैं। उनके जेल जाने के बाद से यूपी की राजनीति काफी गरमाई रही है। azam khan की जमानत याचिका पर मंगलवार को सुनवाई हुई थी। उस दौरान azam khan की ओर से पेश हुए सीनियर वकील कपिल सिब्बल ने उनका पक्ष रखा था। सुप्रीम कोर्ट ने सुनवाई के बाद आदेश सुरक्षित रख लिया था। गुरुवार को उन्हें अंतरिम जमानत देने का फैसला सुनाया गया। सुप्रीम कोर्ट का फैसला आते ही आजम समर्थकों में खुशी की लहर दौड़ गई है। माना जा रहा है कि सत्ताईस महीनों से जेल में बंद azam khan अब उनके बीच आएंगे, लेकिन अभी इसके लिए उन्हें अन्य मामलों की नियमित जमानत के लिए संबंधित कोर्ट में जाना होगा। दरअसल azam khan के खिलाफ दो हज़ार बीस में गलत तरीके से स्कूल के लिए एनओसी दिए जाने का मामला दर्ज हुआ था। इस केस में सुप्रीम कोर्ट ने गुरुवार को अंतरिम जमानत दी है। दरअसल गलत तरीके से स्कूल के लिए एनओसी दिए जाने के मामले में azam khan के खिलाफ कोई चार्जशीट दायर नहीं की गई थी, इसलिए उन्हें अंतरिम जमानत दे दी गई। इस मामले में तीन लोगों पर चार्जशीट पहले से ही दायर हो चुकी है, उन्हें आरोपी बनाया जा चुका है। azam khan का नाम इस केस में बाद में जोड़ा गया। इस पर सुप्रीम कोर्ट की ओर से आपत्ति भी जताई गई थी, लेकिन अब इस मामले में azam khan की गिरफ्तारी नहीं हो पाएगी। Desk report, DK news.